नमस्कार, मैं सूरज कुमार और आप सभी का हमारे चैनल में स्वागत है। इस वीडियो में आपको बताने वाला हूं कि जो भी आपका cashkaro में जो आपका कैश कैशबैक है या फिर जो रिवॉर्ड बैलेंस है उसे आप कैसे रिडीम कर सकते हैं, चाहे उसे कैसे आप जो है कि bank account में ट्रांसफ़र कर सकते हैं, और चाहे आपका cashkaro में कोई bank account लिंक हो या फिर नहीं हो, आप डायरेक्टली इसे चाहे तो bank account में ट्रांसफ़र कर सकते हैं या फिर इसे जो है कि आप रिडीम कर पाएंगे। और बहुत से लोगों को ये नहीं पता है कि कैसे आप इसमें जो एप्लीकेशन में आप अर्निंग करते हैं। तो देखिए, लिंक आपको इस वीडियो को डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा cashkaro का, आपको जा करके डाउनलोड करना है। डाउनलोड करने की वजह से आप साइनअप करेंगे तो इस तरीके से यहाँ पर 1500 से ज़्यादा जो भी आप वेबसाइट से शॉपिंग करते हैं, मिंत्रा हो गया, अमेज़न हो गया, फ्लिपकार्ट हो गया, ये सभी आपको इस एप्लीकेशन में वेबसाइट मिलता है, जो कि आपको इसके थ्रू आपको सिर्फ यहाँ पर शॉपिंग करना है। तो अगर इसके थ्रू cashkaro के थ्रू आप किसी भी साइट से, या अमेज़न हो गया, फ्लिपकार्ट हो गया, या फिर किसी भी साइट से आप शॉपिंग करते हैं तो यहाँ पर आपको हर शॉपिंग का जो है कि रिवॉर्ड मिलता है, कैशबैक मिलता है, जो कर आपको इस तरीके से आपको यहाँ पे अर्निंग आप कर पाएंगे। और जो भी आपका अर्निंग होगा रिक्वेस्ट पेमेंट में क्लिक करेंगे और जैसे आप रिक्वेस्ट पेमेंट में क्लिक करते हैं तो जो भी आपका यहाँ पर कैशबैक अवेलेबल होगा वो आपको भी होगा, और जो रिवॉर्ड जो कि आपका होगा वो यहाँ पर आपको इस तरीके से इधर भी होगा। तो आप क्या करेंगे, यहाँ पर ट्रांसफ़र पर क्लिक करेंगे और जैसे आप ट्रांसफ़र पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर एक दो ऑप्शन आपको मिलता है, रिडीम रिवॉर्ड, यानी कि जो आपका रिवॉर्ड बैलेंस है उसे आप रिडीम करना चाहते हैं, या फिर जो आपका कैशबैक है या फिर रिडीम है, दोनों को आप करना चाहते हैं तो आप ऑल पे क्लिक करेंगे। और जैसे आप ऑल पे क्लिक करते हैं तो देखिए मेरे यहाँ पर अभी दो ही ऑप्शन आ रहा है, यहाँ पर अमेज़न पे बैलेंस का आ रहा है और दूसरा जो यहाँ पर फ्लिपकार्ट का गिफ्ट बैलेंस का ऑप्शन आ रहा है। यानी कि हम चाहें तो इस बैलेंस को अमेज़न का जो पे बैलेंस उसमें ट्रांसफ़र कर सकते हैं, नहीं तो फ्लिपकार्ट का गिफ्ट कार्ड जो है वो हम ले सकते हैं। लेकिन अब आपके मन में सवाल ये होगा कि यहाँ पर जो है bank account का ऑप्शन क्यों नहीं आ रहा है। तो देखिए, bank account का ऑप्शन तभी आएगा जब आपका जो कैशबैक है वो आपका 250 रुपये से ज़्यादा रहेगा तभी। अगर आपका 250 से कम है कैशबैक और रिवॉर्ड अगर मान के चलिए दस रुपया या फिर एक सौ रुपया या फिर दो सौ रुपया है, तो उसे आप सिर्फ अमेज़न या फिर फ्लिपकार्ट का गिफ्ट कार्ड ही जो है कि ले सकते हैं। और कैशबैक कैसे जो है कि bank account में ट्रांसफ़र करना है, ऑलरेडी मेरे चैनल पे वीडियोस है। तो हम क्या करेंगे, इस बैलेंस को अमेज़न में ट्रांसफ़र करेंगे पे बैलेंस में, तो हम इस पर टिक करेंगे और जैसे हम इस पर टिक करते हैं तो यहाँ से आपको वो मोबाइल नंबर एंटर करना है जो भी आपका अमेज़न में रजिस्टर्ड है। फिर आपको दोबारा यहाँ पर वो आपको मोबाइल नंबर एंटर करना है। फिर आप यहाँ पर I agree to term and condition पर टिक करेंगे। फिर आप यहाँ पर गेट पेड पर क्लिक करेंगे। फिर जो आपका cashkaro में रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर है उस पर ओटीपी सेंड किया जाएगा और आपका जो रजिस्टर्ड जीमेल अकाउंट है उस पर भी ओटीपी सेंड किया जाएगा। तो आप यहाँ पर ओटीपी एंटर करने के बाद वेरीफाई ओटीपी पर क्लिक करेंगे और जैसे आप इस पर क्लिक करते हैं तो यहाँ पर आपको बताया जाता है कि ये जो आपका बैलेंस है ये आपका जो कि पाँच मिनट से लेकर के बहत्तर घंटे में आ, ये आपका जो बैलेंस है वो आपको अमेज़न में क्रेडिट कर दिया जाता है। तो वो आप यहाँ पर देख पाएंगे और फिर जा कर के आप अपना जो अमेज़न का अकाउंट है वो चेक करेंगे तो वो बैलेंस जो है वो आपको वहाँ पर ऐड कर दिया जाएगा।